हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे हिंदी हिंदी भाषा के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको 2022 में यूपी से बीएड करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। और आज से जो है आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं और कल से थोड़ा लंबी लंबी वीडियो आया करेंगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि किस वर्ष में हिंदी भाषा को कार्यान्वित करने का प्रस्ताव था। सभी लोग पहला का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के हैं, यानी कि किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चंस जो है पूछे गए हैं। तो पहला का राइट आंसर क्या होगा? किस वर्ष में हिंदी भाषा को कार्यान्वित करने का प्रस्ताव था? तो ये था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा ने हिंदी को भारत संघ की कौन सी भाषा का दर्जा दिया? और 20 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हों तो आप लोग अपना नाम और स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो कौन सी भाषा का दर्जा दिया गया था? राजभाषा का, ठीक है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिंपल सा क्वेश्चन है कि हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सभी लोग जवाब देंगे, हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 14 सितंबर को, ठीक है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सभी लोग फोर का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी भाषा जो है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने अदर स्टूडेंट के साथ भी शेयर करें ताकि वो लोग भी क्लासेस ज्वाइन कर सकें, बेहतरीन अंक प्राप्त कर सकें। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा तथा इसकी लिपि देवनागरी को स्वीकार किया गया है? फाइव का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। तो ये है तीन सौ तिरालीस में, ठीक है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस ए के अनुपालन में भारत के राष्ट्रपति ने राजभाषा आयोग का गठन किया था कब? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। तो ये जो है गठन किया गया था 1955 में। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आंसर सोचने का अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। हिंदी की आदि जननी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। हिंदी की आदि जननी क्या है? तो हिंदी की आदि जननी है संस्कृत। क्या है? संस्कृत है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। लिपि की जो आवश्यकता होती है किसमें होती है? लिपि की आवश्यकता होती है किसमें?
तो लिपि की जो आवश्यकता होती है माय डियर फ्रेंड्स, भाषा लिखने में आवश्यकता होती है लिपि की, ठीक है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और बीएड से संबंधित कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ था? नाइन का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ था? जय भट्ट के शिलालेख में देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वर्तमान हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? वर्तमान हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? टेन का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। वर्तमान हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? देवनागरी लिपि में, ठीक है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को भारत की राजभाषा बताया गया है? अभी मैंने आपको बताया है, तो ये बताया गया है अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में, ठीक है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हिंदी किस भाषा की उत्तरा उत्तराधिकारिणी है? सभी लोग जवाब देंगे, हिंदी किस भाषा की उत्तराघात उत्तराधिकारिणी है? तो ये है संस्कृत की। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। संसार की प्रमुख भाषाओं में हिंदी का स्थान क्या है? संसार की प्रमुख भाषाओं में हिंदी का स्थान क्या है? तीसरा स्थान है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। भाषा लिखने के लिए प्रयुक्त चिन्हों के व्यवस्थित रूप को क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं, ठीक है। ब्राही से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है? ब्राही से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है? देवनागरी की, ठीक है। किसकी, किस लिपि की उत्पत्ति हुई है ब्राही से? देवनागरी लिपि की, ठीक है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा कौन सी है? 16 का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। हिंदी को विकास प्रदान करने वाली भाषा कौन सी है? तो वो है अपभ्रंश। क्या है? अपभ्रंश, ठीक है। अवधी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? अवधी बोली जो है किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? 17 का राइट आंसर बताने का प्रयास करेंगे। तो अवधी बोली जो है अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित हुई है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे मानी गई है? 18 का जवाब देंगे। हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे मानी गई है? सौरसेनी अपभ्रंश से, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिएगा आप लोग इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है कि वाराणसी और गोरखपुर आरा के मध्य कौन सी जो है भाषा बोली जाती है? सभी को पता होगा, वाराणसी से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं भोजपुरी, ठीक है, भोजपुरी भाषा बोली जाती है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का है, ब्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसमें स्टार लगा सकते हैं। इन प्रश्नों को आप लोग जो है वन लाइनर फॉर्मेट के रूप में नोट भी कर सकते हैं। जैसे आपको ऐसे नोट करना है, ब्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र है, उसके सामने जो इसका आंसर हो आप लोग ऐसे नोट कर लीजिएगा। गारंटी के साथ इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, जितना मैं आपको क्वेश्चन करवा दूंगा, चाहे वो हिंदी में हो, जीके में हो और सारे सब्जेक्ट में हो।
तो ब्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र है आपका मथुरा। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थी आज हिंदी भाषा की फर्स्ट क्लास, और कल से जो है आपकी और थोड़ा बड़ी बड़ी क्लासेस आएंगी। थोड़ा मेरा हेल्थ जो है सही नहीं है तो इसी की वजह से जो है छोटी क्लासेस ही मैं ले रहा हूँ आप लोगों के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। अगर आपको 2022 में यूपी से बीएड करना है, बीएड का एंट्रेंस एग्जाम देना है, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, seven nine zero five six three two five double three. एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। थोड़ा लेट रिप्लाई मिलेगा बट रिप्लाई सभी को मिलेगा। Thanks for watching.